Hello दोस्तों, welcome to Tech Studio, मैं अजहर साबरी। मी ने अपना पहला लैपटॉप इंडिया में लॉन्च कर दिया है, जिसका मॉडल नंबर है Mi notebook 14। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये है मी का ऑफिशियल वेबसाइट। देखने में बहुत ही दमदार है, अट्रैक्टिव लुक है, लेकिन हम आगे फीचर देखेंगे, स्पेसिफिकेशन देखेंगे और जानेंगे कि क्या वाकई देखने जैसा इसका जो है फीचर और स्पेसिफिकेशन भी दमदार है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो आगे में हम देख लेते हैं सबसे पहले स्क्रीन। तो यहाँ पर देखिए need for screen unlimited full HD anti glare horizon display आपको मिल जाता है, जिसका साइज होता है 35.56 सेंटीमीटर यानी कि 14 इंचेस। आगे देखिए यहाँ पर दिखा रहा है 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है, यानी कि जो मार्जिन लैपटॉप में होता है एक्स्ट्रा, वो मार्जिन बहुत कम रखा गया है, इसलिए यहाँ पर 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो बता रहा है। 3 mm का सुपर थिन बेजल्स है एंड 178 डिग्री व्यूइंग एंगल भी है। आगे देखते हैं, आगे आपको मिल जाता है जो है इसका वेट। तो यहाँ पर लिख रहा है कि सो लाइट सो राइट, यानी कि 1.35 केजी का अल्ट्रा लाइट ये लैपटॉप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1.35 केबी एंड 17.15 mm थिन, यानी कि जो लैपटॉप का थिकनेस है वो 17.15 mm है। आगे देखिए ये प्रोसेसर है absolute power 10th generation Intel core i7 के साथ ये आ रहा है। इसका दूसरा वाला वेरिएंट भी है जो कि i5 के साथ आ रहा है, उसका थोड़ा प्राइसिंग कम है, जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे। यहाँ पर देखिए डिटेल में है कि इंटेल कोर आई सेवन के साथ टेंथ जनरेशन में आएगा। मुझे लगता है कि ये इंडिया का पहला लैपटॉप होगा जो टेंथ जनरेशन में इंडिया में अवेलेबल हुआ है। 300 मेगाहर्ट्ज का ये इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी 2.0 पर काम करता है, up to 4.9 gigahertz clock speed होगा, यानी कि ये कह सकते हैं कि आई सेवन का जो प्रोसेसर इस लैपटॉप में दिया गया है, इसका स्पीड अदर लैपटॉप के मुकाबले बेहतर होगा। और जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि video editing and much more get 60% better performance over the previous generation. ठीक है, एंड आगे आइए don't play with waiting game, यानी कि ये ग्राफिक के बारे में यहां पर जिक्र कर रहा है। एनवीडिया जी फोर्स एम एक्स थ्री फिफ्टी आपको ग्राफिक मिल जाता है, जो कि गेमिंग वगैरह खेलने में बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। एंड आप बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे तो उसमें भी बहुत ज़्यादा जो है ग्राफिक का रोल होता है, और लोडिंग वगैरह जो है टाइम जो लेता है वो टाइम कंज्यूम बहुत कम करता है। बहुत कम समय में बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर जैसे मूवी मेकिंग हो गया, फोटोशॉप हो गया, या फिर गेम खेलते हैं तो उसमें किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होता है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा अहम रोल होता है जो है ग्राफिक्स का, और ग्राफिक्स इसमें जो है बहुत बढ़िया दिया हुआ है, एनवीडिया का जी फोर्स एम एक्स थ्री फिफ्टी दिया हुआ है। आगे देखिए ये हार्ड ड्राइव के बारे में जिक्र है कि with great space comes with great pace. 512 GB का N V M E S S D आपको हार्ड ड्राइव मिल जाता है, जो कि साटा हार्ड ड्राइव जो कि अब से पहले लैपटॉप में आता था या अभी भी आता है।
उससे पाँच गुना ज़्यादा फास्ट काम करता है ये एसएसडी हार्ड ड्राइव, ठीक है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं कि five X faster than SATA SSD, ठीक है। एंड आगे आ जाइए, यहाँ पर जो है रैम के बारे में जिक्र है तो eight G B D D R four RAM यानी कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का आपको जो है डुअल डेटा रैम भी मिल जाता है four. And rush hour all the way यानी कि इसमें आपको जो क्लॉक स्पीड मिलता है रैम का वो दो हज़ार छह सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज का होता है। डी डी आर फोर रैम होता है, जैसे कि आपको ऊपर में साफ साफ इस बारे में जिक्र किया गया है। एंड आगे देखिए, play it cool equipped with large cooling vents यानी कि ये बोर्ड का डिजाइन दिया हुआ है। एंड आगे आ जाइए, यहाँ पर और भी थोड़ा इसके बारे में डिटेल दिया हुआ है। ये स्विच कीबोर्ड के बारे में है, तो A to Z effortlessly scissor switch keyboard भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। 1.3 point three M M travel distance, A B S textures, coated keys होता है और डस्ट प्रोटेक्शन लेयर होता है आपको इसके कीबोर्ड पे। एंड कीबोर्ड में आपको मल्टी टच ट्रैक पैड भी मिल जाता है, तो ये आपके लिए एक्स्ट्रा बेनिफिशियल हो जाएगा इस लैपटॉप के साथ में। एंड आगे आ जाइए, लाउड एंड क्लियर ये आपको स्पीकर के बारे में जिक्र कर रहा है, तो stereo speaker with D T S audio processing के साथ आपको मिल जाता है। एंड इसके अलावा हम आपको पूरी डिटेल में इसका स्पेसिफिकेशन भी दिखाएंगे। आपको यहाँ पर कनेक्टिविटी के बारे में बता रहा है कि let's connect networking opportunities galore. तो यहाँ पर आपको चार्जिंग पोर्ट मिलता है, H D M I one point B आपको मिल जाता है, U S B three point one into two port मिल जाता है, यू एस बी टाइप सी का भी पोर्ट मिल जाता है। दूसरे साइड में आपको यूएसबी 2.0 यानी कि एक आपको यूएसबी 2.0 मिल जाता है एंड एक 3.5 एम एम का जैक मिल जाता है जो कि डबल हेडफोन एंड माइक दोनों के लिए होता है। इसके अलावा यहाँ पर बैटरी के बारे में बोल रहा है तो 46 वाट का बैटरी आपको 10 घंटे बैकअप के साथ मिल जाता है। तो अब चलिए देखते हैं स्पेसिफिकेशन। ये तो अभी हमने जो देखा ये मेन मेन जो Features हैं वो हमने देखा है। तो हम स्पेसिफिकेशन वाले बटन पर क्लिक कर लेते हैं। तो ये देखिए इसका स्पेसिफिकेशन का पेज ओपन होकर के आ गया है, Mi notebook 14 horizon edition. अब यहाँ पर आप बारी बारी से सारी चीज़ों को देख लीजिए। ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज 10 होम आपको मिलता है। Processor Intel core i seven one zero five ten U processor के साथ आता है, one point eight gigahertz quad core with boost clock speed के साथ आ जाता है। आई फाइव में जो आपको मिलता है वो इंटेल कोर आई फाइव आता है, जिसमें वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज का quad core with boost clock speed के साथ आता है। ग्राफिक की बात की जाए तो जी फोर्स आपको ग्राफिक मिलता है जो कि एनवीडिया का एम एक्स थ्री फिफ्टी होता है। वीडियो मेमोरी साइज की अगर बात किया जाए तो two G B G D D R five V RAM आपको मिल जाता है। डिस्प्ले की अगर बात किया जाए तो 35.56 सेंटीमीटर यानी कि 14 इंचेस का फुल एच डी डिस्प्ले आपको मिल जाता है। एंड आपको मेमोरी अब देख लीजिए, मेमोरी में अगर बात करें तो आठ जी बी का आपको दो हज़ार छः सौ मेगाहर्ट्ज का DDR4 RAM मिल जाता है। एंड स्टोरेज की बात करें तो पाँच सौ बारह जीबी का एसएसडी आपको स्टोरेज मिल जाता है। एंड इंटरफेस यानी कि कनेक्टिविटी की अगर बात करें तो वन आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, यूएसबी का पोर्ट 3.1 जेन एक मिल जाता है आपको डेटा ट्रांसफर के लिए, दो आपको टाइप ए यूएसबी 3.1 जेन मिल जाता है एंड वन आपको यूएसबी 2.0 का पोर्ट मिल जाता है। एक पोर्ट जो होता है वो एचडीएमआई का होता है, एक पोर्ट आपको कॉम्बो ऑडियो जैक का मिल जाता है जिसमें ऑडियो एंड माइक का हो जाता है, वन चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाता है, दो आपको टाइप ए यूएसबी 3.1 जेन आपको मिल जाता है, वन यूएसबी 2.0 मिल जाता है and one HDMI connecting port मिल जाता है and one combo audio jack मिल जाता है एंड वन चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। ठीक है, कीबोर्ड एंड ट्रैक पोर्ट की अगर बात करें तो इसमें scissor mechanism ABS texture with 1.3 की ट्रेवल 19 mm पिच पर की आपको मिल जाता है। ट्रैक पैड की बात करें तो मल्टी टच सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। ऑडियो की बात की जाए तो टू इंटू टू वाट का स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है जो कि DTS audio processing app support करता है। 3.5 mm जैक का हेडफोन आपको मिल जाता है। वायरलेस कनेक्टिविटी की बात करें तो वायरलेस लैन जो कि डुअल बैंड 802.11 AC wifi two into two आपको मिल जाता है। ब्लूटूथ की बात की जाए तो ब्लूटूथ वर्जन 5.0 आपको मिल जाता है। बैटरी एंड पावर की बात किया जाए तो 46 डब्ल्यू एच बैटरी आपको मिल जाता है जिसका बैकअप 10 घंटे तक का होता है एंड पैंसठ वाट का पावर अडेप्टर भी आपको साथ में मिल जाता है लैपटॉप चार्जिंग के लिए। इंक्लूडेड जो सॉफ्टवेयर होगा वो मी ब्लेज अनलॉक होगा और मी स्मार्ट शेयर होगा जो कि दोनों मी का ही सॉफ्टवेयर होगा। पैकेज कंटेंट में जो आपको मिलेगा वो Mi notebook 14 horizontal edition, power adapter with power cord 1 unit मिलेगा, यूजर मैनुअल आपको 1 यूनिट मिल जाएगा and Mi web cam HD में जो होगा वो आपको 1 यूनिट मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको मैंने डिटेल में बता दिया है Mi notebook 14 horizon के बारे में। एंड इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो अब चलिए हम बाई बटन पर क्लिक करके देख लेते हैं कि इसका प्राइसिंग क्या है, आई फाइव वाले का क्या प्राइस है एंड I seven वाले का क्या प्राइस है। तो ये बाई बटन पे मैंने क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पर जो है आपको एक जो नोटबुक का प्राइस है ये आपको आई फाइव में जो दिखा रहा है टेंथ जनरेशन, इसका प्राइस चौवन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। एंड हम यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। अगर हम इसको चेंज करेंगे तो ये आई सेवन में आ गया है और आई सेवन का प्राइस है उनसठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया, एक रुपया कम साठ हज़ार रुपया इसका प्राइस है। तो ये आपने पूरी डिटेल, स्पेसिफिकेशन, फीचर, प्राइसिंग सारी चीज़ें आपने बारी बारी से देख लिया। हमारे हिसाब से लैपटॉप का फीचर बहुत ही बढ़िया है और मुझे लगता है कि इस प्राइस में लैपटॉप इस फीचर के साथ तो नहीं मिलने जा रहा है। जैसा कि लुक में Mi notebook 14 दमदार है, उसी तरह से इसका फीचर भी दमदार है, स्पेसिफिकेशन भी दमदार है और मुझे लगता है कि इन सारे फीचर्स के साथ आपको इस प्राइसिंग में तो लैपटॉप नहीं मिल सकता है। आप मार्केट एक बार तलाश लें, आप मार्केट में एक बार चेक कर लें, उसके बाद I think कि आपको इस तरह का लैपटॉप इस प्राइसिंग में नहीं मिलेगा, जो कि फीचर है, जो कि इसमें आपको रैम मिल जाता है, जो स्टोरेज मिल जाता है, इसके साथ साथ जो प्रोसेसर मिलता है, जो बैटरी बैकअप मिलता है, ये सारी चीजों को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो ये आपके साठ हजार रुपये कोई मायने ही नहीं रखता है। ठीक है, तो आप एक बार मार्केट तलाश कर रहे हैं, हमारे हिसाब से इस प्राइसिंग में बहुत ही बेस्ट डील अवेलेबल है मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर। इसके अलावा यदि आप अभी परचेज करते हैं तो आपको दो हजार रुपये का cashback with H D F C bank card के साथ मिल जाता है। तो यदि आपके पास H D F C bank का कार्ड है तो दो हजार रुपये का आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो ये एक प्लस पॉइंट है, जिसके पास कार्ड होगा और नहीं है तो आप किसी से इंतजाम कर सकते हैं। बाकी सारा कुछ आपने देख लिया है, सारी डिटेल आपके सामने है। आप चाहें तो मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, सारी डिटेल चेक कीजिए और अदर प्रोडक्ट्स के साथ भी आप कंपेयर कर लीजिए। उसके बाद आप फाइनली अपना डिसीजन बनाइए कि क्या आपको वाकई ये लेना है या फिर आपके बजट में ये समा रहा है कि नहीं, या फिर आपको ये पसंद आ रहा है कि नहीं। आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए कि आपको ये Mi notebook 14 कैसा लगा, ताकि मुझे भी समझ में आए कि आप लोगों को ये कितना पसंद आया और क्या इसके टक्कर में कोई और नोटबुक मार्केट में है, ये भी आप हमें लिख करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चलिए आज तक के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होती है किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, बाय बाय।